जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर कृष्णदास से संबंधित। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो कृष्णदास जी हैं, ये अष्टछाप के प्रमुख कवि माने जाते हैं कृष्णदास जी, और इनसे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जो नोटिफिकेशन है वह आपके यहाँ तक पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कृष्णदास जी से संबंधित फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है कि अष्टछाप के कवि कृष्णदास जी का जन्म कब हुआ था। महत्वपूर्ण क्वेश्चन, सबसे पहले इनका जन्म पूछा गया है यहाँ पर, इनका जन्म कब हुआ था कृष्णदास जी का। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर एक का विकल्प नंबर डी, यानी कि चौदह सौ छियानबे ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। क्वेश्चन नंबर दो पूछा है, अष्टछाप में सबसे अधिक कुशाग्र बुद्धि के कवि थे परमानंद दास थे, वल्लभाचार्य, कुंभन दास या फिर कृष्णदास। तो अष्टछाप में पूछा है सबसे कुशाग्र बुद्धि के जो कवि माने जाते हैं थे वह कौन थे? तो कृष्णदास आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर तीन यहाँ पर पूछा है, अष्टछाप में अधिकारी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? अष्टछाप में अधिकारी के नाम से कौन प्रसिद्ध है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपना, परमानंद दास, कुंभन दास, वल्लभाचार्य या कृष्णदास। तो अधिकारी के नाम से जो प्रसिद्ध है अष्टछाप में वह कृष्णदास जी ही प्रसिद्ध हैं, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चार पूछा है यहाँ पर, इनमें से कौन सी रचना कृष्णदास जी की है? वह रचना आपके लिए बताना है, वह कौन सी रचना है। क्वेश्चन नंबर है अपने यहाँ पर चार, जुगल मानचरित, परमानंद सागर स्वामी के पद या अनेकार्थ मंजरी। तो कौन सी रचना पूछा है कृष्णदास जी की? तो जुगल मानचरित्र आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर आपका ए जो है यहाँ पर सही आंसर होगा। इनमें से कौन सी रचना जो है कृष्णदास जी की नहीं है? देखिए अभी पूछा था, अब नहीं पूछा है, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ते जाना है आपके लिए, नहीं बताना है तो नहीं में आपका यहाँ पर हो जाएगा विकल्प नंबर डी, यानी कि अनेकार्थ मंजरी। अनेकार्थ मंजरी विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर छः क्या पूछा है, गोवर्धन पर्वत पर निर्मित श्री कृष्ण जी के मंदिर के प्रबंध का काम किसको सौंपा गया था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, गोवर्धन पर्वत पर निर्मित श्री कृष्ण के मंदिर जी का प्रबंध का काम किसे सौंपा गया था? ये आपको बताना है, परमानंद दास जी को, वल्लभाचार्य, कुंभन दास, कृष्णदास। तो इसके जो प्रबंध का काम सौंपा गया था वह सौंपा गया था कृष्णदास जी को, तो विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, क्वेश्चन नंबर सात है कि किन के भय से सूर सागर जी को पारसौली में आकर रहना पड़ा था, किन के भय से? तो ये क्वेश्चन नंबर है अपना सात, और सात का सही आंसर यहाँ पर बताना है। तो सात का आपका सही आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? विकल्प नंबर डी, यानी कि कृष्णदास। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि किन के भय से सूरदास जी को पारसौली में आकर रहना पड़ा था, तो कृष्णदास जी के। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा है, कृष्णदास जी का जन्म कहाँ हुआ था, ये आपको बताना है। कृष्णदास जी का जन्म कब हुआ था ये पूछा था, तो उन्नीस सौ सॉरी चौदह सौ छियानबे, चौदह सौ छियानबे में इसका इनका जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर होगा, क्या होगा? विकल्प नंबर एक, यानी कि चिलोत्रा, गुजरात में। क्वेश्चन नंबर नौ पूछा है, इनमें से किस कवि की मृत्यु कुआं बनवाते समय उसमें गिरने से हो गई थी? परमानंद दास जी की, कुंभन दास जी की, वल्लभाचार्य या कृष्णदास? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका यहाँ पर जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर कृष्णदास। कृष्णदास जी जो थे एक कवि थे और इनकी मृत्यु कुआं, कुआं बनवाते समय उसमें गिरने से इनकी मृत्यु हो गई थी। तो कृष्णदास आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस पूछा है, इनमें से कौन सी पंक्ति कृष्णदास जी की है, बताइए। वह किन पंक्ति आपको बताना है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर, ओ मन गिरधर छवि पे अटकियो, जो है ये पंक्ति है, ये पंक्ति किसकी है? अगर पूछा जाए ये पंक्ति किसकी है तो आप लगा दीजिए किसकी पंक्ति है, कृष्णदास जी की ये पंक्ति मानी जाती है। अब पूछा है आपसे कि कृष्णदास जी की मृत्यु कब हुई थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो बताइए चौदह सौ छियानबे, चौदह सौ छियानबे में इस, इनका जन्म हुआ था कृष्णदास जी का और इनकी जो मृत्यु हुई थी पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। तो बिल्कुल सही विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। बहुत बढ़िया। तो इस प्रकार यहाँ पर अपन ने देखे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे कृष्णदास जी से संबंधित। यह वीडियो आपके लिए कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुंचे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।